हलो साथियो नमस्कार कैसे हैं आप सभी आई होप आप सभी अच्छे होंगे यूपी में अंगनवाडी भरती आचुकी है 2024 में कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है क्या योग्यता रहने वाली है क्या आपकी एज लिमिट रहेगी और यहाँ पर कुल वेकेंसी 23,753 है इस वरती में कोई भी एक्जाम नहीं होगा कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा तो सबसे पहले इस वेकेंसी का नोटिफिकेशन देखेंगे नोटिस देखेंगे और इससे पहले भी मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें कोई भी पुरुस अब्यारती पात्र नहीं होगे यह वेकेंसी केवल महिला ब्यारतियों के लिए है जो भी अपने घर के आसपास जोब करना चाहता है अपने वोर्ड में जोब करना चाहता है वही इस फोम को भरे क्योंकि आपके जो वेकेंसी है आपके वोर्ड में निकलेगी और वहीं पर आप आवेदन कर सकते हैं क्या योग्यता रहेगी वो सब आपको नोटिस में देखने को मिल जाएगा तो चलिए वीडियो की सुरुवात करते हैं अगर आपने इस यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर के सबस्क्राइब कर लीजिए ये आपके सामने पीडियेफ है वेकेंसी के नोटिफिकेशन को लेकर के जो की सारणपूर डिस्टिक की है और ये 19 अक्टूबर 2024 को नोटिस आया था यह विग्यप्ति आया थी जिसमें बताया गया था कि कहां कहां कितनी वेकेंसी है जैसे आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं ये जैसे ननोता में, रामपूर मनिहारन में मुझे फरबाद में ये सारी वेकेंसी यहां पर रिक पदो की संक्या इधर दी गई है यानि टोटल 296 पोस्ट है सहरनपूर डिस्टिक के अंदर कौन-कौन इसमें पातर होंगे वो भी आपको आगे मैं बताऊंगा सबसे पहले आपको बता दू किसमें आपकी 12 पास होनी जरूरी है और आप केवल अपने ही वार्ड में अप्लाई कर सकते हैं ये वेकेंसी गट या बढ़ भी सकती है ऐसी कोई पाबंदी नहीं है कि इतनी ही वेकेंसी है जब तक भरती कंप्लीट होगी तब तक वेकेंसी बढ़ या गट भी सकती है सबसे पहले देखते हैं केवल महिलाए अब भ्यारती ही पातर होंगे ठीक दूसरा आपका 12th पास होना जरूरी है तीसरा आप उसी वोर्ड के निवासी होने चाहिए जिस वोर्ड में आप प्लाई कर रहे हैं और एज लिमिट के बात करते हैं आपकी एज 18 से 35 वर्ष के बीच में होनी चाहिए कहां पर आप आवेदन कर सकते हैं तो up आंगनवाडी भरती डो टीम ये वेबसाइट है अभी मैं आपको दिखाऊंगा भी इसी वेबसाइट पर जाकर कि आप अपना फोर्म भर सकते हैं इस फोर्म को भरने में नहीं कोई फीस लगने वाली नहीं कोई एक्जाम होगा नहीं कोई इंटरव्यू होने वाला है केवल और केवल आपका जो एप्लिकेशन है वो ओनलाइन होगा यानि आपको ओनलाइन अवेदन करना होगा ओफलाइन कोई भी आपको अवेदन नहीं करना है नहीं वो स्विकार किया जाएगा ठिक विज्यप्ति की जो लास्टिति है वो 9 नवंबर 2024 है यानि 9 नवंबर से पहले आप अपने इस फोर्म को भर सकते हैं और इस वीडियो को अपने दोस्त मित्रों या अप सहलियों के पा 62 साल की उमर तक आप इस मैक में में इस फिल्ड में जोब कर सकते हैं 62 के बाद आपकी जो आई यू 62 की हो जाएगी उसके बाद आपकी सेवाए समाप्त कर दी जाएगी यानि 62 साल की उमर तक आप इसमें एपलाई कर सकते हैं 18-30 से एपलाई कर सकते हैं और 62 साल की एज तक आप इस जोब को कर सकते हैं, बागे नोटिफिकेशन ये जो आप देख रहे हैं, इसको मैं टेलिग्राम ग्रूप में भी डाल दूँगा, ओनलाइन सिक्षन हमारा टेलिग्राम ग्रूप है, उसमें जाहिए और वहां से इसको डाउनलोड भी कर लेना, ठीक, अब एपलाई क डालेंगे, जैसे आपका नाम होगा, एकस वाई जड़ कुछ भी, जैसे काजल है तो काजल डालेंगे, उसके बाद फादर नेम डालेंगे, और अपना डिस्ट्रिक यहां से स्लेक्ट करेंगे, जैसे सारणपूर में ये वैकेंसी आई है, तो सारणपूर आप कर देंगे, इसके बाद यहां पर मुबाइल नमबर और पासवर्ड बनाएंगे, जैसे आपका नाम स्वाती है, तो S कैपिटल बाकी स्मॉल में एड़रेट 123, इस तरीके से आप अपना पासवर्ड बना लेना, अधार नमबर और इमेल आईडी, कमपलसरी नहीं है, कमपलसरी केवल पा आपका रेजिस्टरेशन हो जाएगा, इसके बाद यहां पर फिल कर देना, उसके बाद आपका आपका फोर्म भर जायेगा, जैसे ही इसके मैरिट वगएरा कुछ भी लगेगी, तो आपको मैं वीडियो के माद्यम से बता दूँगा, इस चैनल को सुब्सक्राइब जरूर कर लीजे, बाकि सभी जीलों में वेकेंसी आती रहती है नेक्स्ट जीले में कब वेकेंसी आएगी कब नहीं आएगी, उसके लिए भी आप चैनल सब्सक्राइब करके रखे, मिलते हैं नेक्स्ट अब्डेट में, धन्यवाद